हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो माई यूटूब चैनल सपनाज इजी गार्डिनिंग टिप्स फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं आपको जटरोपा प्लांट की फुल केर के बारे में बताऊंगी यह एक समर फ्लावरिंग प्लांट है जो बहुत ही लो मेंटेनेंस फ्लांट है इससे बहुत ज़ादा केर की जरुवत नहीं होती है बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है यह और अगर आप इसे जमीन में लगाते हैं तो यह कुछी टाइम में एक ट्री का शेप ले लेता है बहुत ज़ादा बुशी हो जाता है और पूरी समर बर यानि की एप्रिल से ले करके नोंबर तक इसमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती है जब बहुत ज़ादा ठंड पड़ती है तब इसमें फ्लावरिंग कुछ टाइम के लिए रुक जाती है और अदर्वाइस इ डॉरमंसी में चला जाता है विंटर समय उसके बाद मार्च आते से ही फिर से इसमें अच्छी फ्लावरिंग जो है वो शुरू हो जाती है तो अब बात करेंगे कि इसमें सनलाइट हमें कैसी देनी होती है जट रूपा का यह जो प्लांट है यह फुल सन वाला प्लांट है इसे पास से छे गंटे की डायरेक्ट संलाइट की जरुवत होती है तो आप इसे अपने घर पर ऐसी जगा पर लगाएं जहां पर इसे पूरे दिन की अच्छी संलाइट मिलें अगर जमीन पे लगा रहे हैं तो इसमें बिल्कुल भी केर करने की जरुवत ने रहती हैं यह बह जादा फैलने की जगा मिल जाएं क्योंकि यह एक ऐसा प्लांट है जो बहुत तेजी से ग्रो करता है और बहुत ही जल्दी बुश्य हो जाता है तो आप इसे ऐसे इस तरह से बड़े से पॉट में ही लगाएं तो यह बहुत अच्छे से ग्रो करता रहेगा मेरा यह जो प् इतने में काफी खूबसूरत लगता है अभी मेरा भी यह प्लांट छोटे से पॉट में लगा हुआ है कुछी टाइम में मैं इसे बड़े पॉट में शिफ्ट कर दोंगे अब बात करेंगे कि इसके लिए हम फ़र्टिलाइजर को क्या यूज करें जट रोपा का एक ऐसा प आता है आप गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोज जो भी आपके पास हो उसे आप यूज कर सकते हैं दो मुटी गोबर की खाद को आप रात पर एक लिटर पानी में भीगो कर रख दीजिए और सुबा उसमें उतना ही पानी मिला करके अपने जट्रोपा के प्लांट में आप दे दीजिए पंदरा दिन में एक बार तो इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती रहेगी इसके अलावा आप ओनियन पील फर्टिलाइजर और बनाना पील फर्टिलाइजर को भी इसमें दे सकते हैं उससे भी इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है तो हो यह बहुत अच्छा प्लांट है इसमें आप जब भी इस प्लांट को लगाएं तो आप कम से कम 40% इसमें कम पूस्ट का इस्तेमाल करें चाहें गोभर जो या फिर वर्मी पन पोस्ट हो तो यह बहुत अच्छे मेक प्लांट ग्रो करता है वाटरिंग की बात करें तो फूल प्लावर्स बहुत जादा देखने में हुपसूरत लगते आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारे लगते हैं इसके यह फ्लावर्स तो यह प्लान चु आप इस समर में अपने घर पर जरूर लगाए तो फ्रेंड्स यह था मिरा आज का फीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक शेर सरूर करें